दोस्तों हमारा ब्रम्हांड अश्चर और अजूबों से भरा हुआ है हर दिन वैग्यानिकों के द्वारा कोई नई खोज की जाते है जो कि काफी अनोखी होते है ब्रम्हांड काफी सुन्दर है अपने कई बार टीवी और अखबार में इस बात को देखा और पढ़ा होगा अमेरिका की स्पेस एजनसी नासा अपने ओफिशल साइट्स पर ब्रम्हांड की कई रोचक को और सुन्दर तस्वीरें साजा करता रहता है लेकिन दोस्तों ये ब्रम्हांड और गैलेक्सी देखने में जितनी सुन्दर है उतनी ही रहसय माई भी है वैग्जानिकों की मानि तो एतनी खोज करने के बाद भी वैग्जानिक इसे पूरी तरह नहीं समझ पाएं और खोज में कोई नो कोई एक नया रहस्य उनके सामने आकर फिर कई सारे नय सवाल खड़े कर देता है अर जम आप से ब्रहम हंड के कुछ ऐसे ही रहस्यों के बारे में बात करेंगे जो कि कई सालों से सब के दिमाग में एक सवाल के रूप में चक्कर काट रहे हैं दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं फोमल होट बी की दोस्तों ये एक तरह का तारा है लिकिन ये वैग्यानिकों के नजर में तब आया जब इस तारे का रूप एक आँख की तरह दिखाई दिया जिसकी वज़स से इस तारे को देखने पर ये तारा एक आँख की तरह दिखाई पड़ता है Fomal Hot B नाम के इस तारे को सबसे पहले 2004 में देखा गया था तब ये इतना विजिबल नहीं था लेकिन धीरे-धीरे की गए रिसोर्च में कई आँख्डे निकल के आए 2004 से 2006 तके नांकडों पर और रिसोर्च की गई तब जाकर कहीं 2008 में इस तारे के बारे में पूरी तरह से पता चला दोस्तों दरसल Fomal Hot B दो प्लैनेट्स के टकराने के बाद एक धूल भरे बादल का बढ़ता रोप था इस प्रोजेक्ट पर रिसोर्च कर रहे जर्मन वैग्यानिक गैस पर स्कॉर्ट के अनुसार ये घटना ज्यादा पुरानी नहीं है सन 2014 में वैग्यानिकों के अनुसार ये Fomal Hot B दी धीरे धीरे गायब हो रहा है और वो दिन दूर नहीं जब ये पूरी तरह से गायब हो जाएगा दोस्तों अब बात करते हैं Great Attractor के दोस्तों नासा के कई बड़े वैग्यानिकों ने कई बार इस बात का दावा किया था कि ब्रह्मान्ड में कुछ ऐसा है जो कि हमारी गैलेक्सी को अपनी तरफ खीच रहा है इस बारे में कई सारे वैग्यानिकों ने रसोच की तो पता चला कि ये बात गलत नहीं है दोस्तों आपको इस बात का पता होगा कि स्पेस में हर चीज मूविंग है कोई भी चीज थिर नहीं है लेकिन ब्रह्मान्ड में कोई ऐसी ग्राविटेशनल पाहर है जो कि गैलेक्सी को अपनी तरफ खीच रही है और इसलिए कई वैग्यानिक इस ग्रेट अट्राक्टर को ब्लैक होल का ही पार्ट बता रहे है और प्रित्वी से इसकी दूरी 15,000 प्रकाश वर्श है दोस्तों ब्लैक होल का निर्मान तब होता है जब बड़े तारों का हाइड्रोजन और हीलियम रूपी इधन खत्म हो जाता है उसके बाद तारों में सूपर नूबा विसफोर्ट होता है ब्लैक होल और ग्रेट अट्राक्टर दोनों ही गैलेक्सी को धीरे धीरे अपनी तरफ खीच रहे हैं दोस्तों रात में हम जिनतारों को चमकते हुए देखते हैं उस आस्मान में ग्रेट अट्राक्टर नाम का एक बल मौजूद होता है जो कि हमें हर पल अपनी और आकर्शित कर रहा है ये सिर्फ हमारे ग्रेह या सौरमंडल को ही नहीं बलकि हमारी पूरी गैलेक्सी को अपनी तरफ आकर्शित करने की ताकत रखता है दोस्तों अब बात करते हैं हैंड उफ गार्ड के बारे में दोस्तों कुछ साल पहले वैगानिकों के दवारा अंतरेक्ष में कुछ ऐसा देखने को मिला। जिसे देखने के बाद कुछ पल तक वैगानिकों को तो समझ नहीं आया कि आखर ये है क्या। गोल्ड की तरह देखता है और देखने में काफी आखर्चक है और यह अंतरिक्ष में तारा तूटने के बाद बचा हुआ पलसर है इसे PSR B150958 के नाम से जाना जाता है दोस्तों दरसल होता है कि जब कोई तारा किसी बड़े पिंड से टकराता है तो एक बड़ा विस्फोट ह होता है विस्फोट होने के बाद उसके पलसर उसके पीछे रह जाते हैं और वो अलग-अलग तरा की आकरिती बनाते हैं इस पलसर का व्यास लगभग 19 किलामेटर है जो की हर सेकेंड 7 बार घूम रहा है साथी प्रिथवी से इसकी दूरी करीब 17,000 प्रकाश वर्ष है अंतर से लगातार इसकी इमेजेस जारी की जाती रही हैं पछली तस्वीरों से साफ है कि नेबिला के बादलों का घनात्व लगातार काम हो रहा है जिसकी वजह से ये आकरिती धुंदली होती जा रही है दोस्तों जब नासा ने इस इमेज को पहली बार अपने इंस्टाग्राम पे शेर किया था तो लोगों ने इसे साक्षाद भगवान का रूप बताया था और तभी से ये तारा सुर्खियों में आया था दोस्तों अब बात करते हैं 1991 वीजी अस्टरोइट के दोस्तों इसे धरती के लिए खत्रा कहा जा रहा है 1991 वीजी धरती के साथ साथ सोरे का चक जिब साटेलाइट की बात को खारिच कर दिया गया तो इस 1991 वीजी अस्टरोइट का लिंक एलियन्स द्वारा भीजे गए किसी हाई-टेक स्पेसक्राफ्ट से किया जाने लगा मतलब कि कुछ वैग्यानिकों ने इस बात को कहा है कि शायद ये एलियन्स द्वारा भीजी गई कोई खुफिया स्पेसक्राफ्ट हो जिससे वो प्रित्वी के निगरानी करना चाहते हो और वैग्यानिक अभी किसे भी नतीजे पर नहीं पहुँचे है उनकी खोच जा रही है दोस्तों आपको क्या लगता है कि आखरी इक क्या हो सकता है क्या सच मैं एलियन्स के दोरा भीजी गई ये कोई खुफिया स्पेसक्राफ्ट है कॉमेंट करके ज़रूर बताएें दूस्तों अब बात करते हैं वोयजर स्पेस्क्राफ्ट के ये बात है करीब 45 साल पहले के वर्श 1977 के अगस्ट और सितंबर महीने में अमेरिकी स्पेस एजनसी नासा ने दो अंतरिक्ष्यान धर्ती से रवाना किया थे जिनें वोयजर 1 और वोयजर 2 का नाम दिया गया था वोयजर 2 को 20 अगस्त को अमेरिकन स्पेस सेंटर कैंप कैनिविरल से छोड़ा गया था वहीं वोयजर 1 को 5 सतंबर को रवाना किया गया था इनका मुखे उदेश सौर मंदल के ग्रहों जियोपिटर, साटर्न, निप्चियून और योरेनस से जोड़ी महतोपुर्ण जैनकारि जो मानव इतिहास के अब तक के सफर और हमारे अर्थ की डेवोसिटी और कल्चर को दर्शाती है वरतमान समय में वोयजर 1 हमारे सौर मंदल को छोड़ कर इंटरस्टिलर स्पेस में पहुंच चुका है अभी ये हमारी प्रित्वी से करीब 21 अरब किलोमेटर दूर मौजूद है ये दूरी इतनी ज्यादा है कि वोयजर 1 से धर्थी पर संदेश आने जाने में करीब 36 गंटों का समय लग जाता है वहीं Voyager 2 हमारी प्रिथवी से करीब 17 अरब किलोमेटर दूर मौजूद है और ये भी वर्तमान समय में इंटरस्टेलर स्पेस में प्रवेश कर चुका है जिसके साथ ही इंटरस्टेलर स्पेस में प्रवेश करने वाला दूसरा मानविय यंत्र बन चुका है Voyager 2 की दूरी प्रिथवी से इतनी ज्यादा है कि Voyager 2 से धरती तक संदेश आने में करीब 30 घंटों का समय लग जाता है दूस्तों अब बात करते हैं IC 1101 गैलेक्सी की IC 1101 गैलेक्सी ब्रमहंड की सबसे बड़ी गैलेक्सी है यह हमारी गैलेक्सी से 60 गुना बड़ी है और हमारी गैलेक्सी से इसकी दूरी एक लाख बिलियन प्रकाश वर्ष है दूस्तों अगर आपको नहीं पता हो तो आपको बता दें कि एक बिलियन प्रकाश वर्ष का अर्थ है एक अरब प्रकाश वर्ष यानि हमारी गैलेक्सी से IC 1101 की दूरी एक लाख अरब प्रकाश वर्ष है इसी तरह सबसे छोटी गैलेक्सी हमारी गैलेक्सी के करीब ही है इसका नाम है विल्यम वन वर्ष 2004 में खोजी गई ये गैलेक्सी हमारी गैलेक्सी से एक लाख बीस हजार प्रकाश वर्ष के दूरी पर है इसकी खुद जर्मनी में स्थित मैक्स प्लैंक उनिवर्सिटी के निकलेस मार्टिन की टीम ने की थे जोस्तों गैलेक्सी के बारे में कहा गया है कि गैलेक्सी 1950 के दश्रक में सामने आये सिधान्त को महाविस्फोर्ट का सिधान्त यानि की दब बिग बैंक थियोरी कहा गया इस सिधान्त के तहित माना गया कि ब्रह्मांट के उत्पत्ति एक महाविस्फोर्ट से होए है जो कि काफी अतक साही भी है और हम बजपन से यही पढ़ते भी आ रहे हैं और यह सिध्धान्त गैलेक्सीज के प्रकाश में पाई जाने वाले डॉपलर प्रभाब पर आधारे था लेकिन कुछ वैग्यानिक ये भी मानते हैं कि गैलेक्सी के उत्पत्ती का कारण केवल यही स और NGC 4438 गैलेक्सीज के बीच हुई टककर ने उनमें तारों के निर्मान को रोक दिया था इससे वैग्यानिकों ने अनुमान लगाया कि इनके बीच टककर काफी जोरदार रही होगे तो दोस्तों ये हैं ब्रहमान में पाई जाने वाली सबसे अनुकी चीज़ें बाल